एपिसोड की शुरुआत में हमें थोड़े पास्ट का सीन है वो दिखाया जाता है, जहाँ पे जो फेइंग होती है वो बोल रही होती है कि जब आपका एग्जामिनेशन है वो चल रहा था जो ट्रायल सेक्ट का, तब मैंने अनएक्सपेक्टेडली आपके चेस्ट के ऊपर है वो मार्क है वो देख लिया था, यानी वो कर्ज की बात कर रही होती है, वो बहुत ज्यादा है वो सरप्राइज हो गई थी उस कर्ज को उसकी बॉडी के ऊपर देख के। वो बोलने लगती है कि वो निशान है वो एकदम सेम वैसा दिख रहा था जैसा है वो ब्लैक ड्रैगन कल्ट का है वो लोगो है, और कहीं ना कहीं मेरे दिमाग में ये बत्ती जली कि आप है वो कहीं ना कहीं हमारे कल्ट से वो रिलेटेड करते हो, तो मैंने सोचा यार कुछ ट्राई किया जाए। तो बोलने लगती है कि जब मैं आपकी बॉडी से डीमन आउट को वो रिलीज कर रही थी या फिर कहीं खत्म कर रही थी, तब मैंने आपका जो लिया था, क्या लिया था वो मेरे से मत पूछो, मैं नहीं बताऊंगा यार, येलो डॉलर आ जाता है। तब मैंने कहीं ना कहीं आपकी बॉडी के अंदर जो हमें आर्टिफैक्ट मिले थे उन चीजों के, मतलब ब्लैक ड्रैगन कल्ट के पुराने वाले चीजें के आर्टिफैक्ट मिले थे, वो हमें आपकी बॉडी में महसूस हुए। जो एनर्जी है वो एकदम सिमिलर है वो लग रही थी। इसी के हिसाब से मुझे पूरा भरोसा हो चुका है कि आप ही द लेजेंडरी ब्लैक ड्रैगन के सन हो, नहीं हो गया but son of black dragon. और इतनी ज्यादा शेखी बगाड़ने के बाद अगर पहिया घूम जाए तो यार गलत बात है, बट फेइंग तो मूड में होती है। हाँ तो हम इसे की फेइंग होती है वो डैमिंग के गले पे हाथ रखती है और बोलने लगती है कि वैसे भी हमने तो सुना है कि जो ब्लैक ड्रैगन के सन है उनकी तो यार ख्वाहिशें ही अलग लेवल पे होती हैं, मतलब एक बंदा चाहेगा पांच मिनट, आप चाहोगे पांच घंटे। मैं मजाक कर रहा हूँ, आप दिल पे ले लेना। इसी के साथ वो उसके मुंह को लेके अपने दोनों में दबा लेती है। उससे वो बोलने लगती है कि अगर ब्लैक ड्रैगन के सन ये चाहेंगे तो ये क्यों नहीं होगा, अगर आप चाहें तो मेरे साथ डुअल कल्टीवेशन है वो कर सकते हैं, और अगर आप कहेंगे तो मैं यार कुछ भी खोलने के लिए तैयार हूँ, आप हाँ तो बोलिए। ये लड़की तो यार पागल कर देगी। डामिंग होता है वो गुस्से में आ जाता है, बट शर्मा भी रहा होता है क्योंकि भैया को पसंद काम है बट वो करना नहीं चाहता अभी। तो बोलने लगता है कि तुम मुझे सन ऑफ ब्लैक ड्रैगन है वो बिल्कुल ही मत करो, मेरा एक नाम है जिसका नाम है टियांग, तो तुम मुझे सिर्फ वो टियांग ही है वो बुलाओ, तो मुझे ये पसंद है मेरा नाम, तो मेरे नाम से बुलाओ यार, क्या दिक्कत है। टियांग होता है वो बोलने लगता है कि वैसे भी तुम काफी ज्यादा ये वो इंजर्ड हो, तो मैं तुम्हारे साथ डुअल कल्टीवेशन है वो नहीं कर सकता, अगर मैं ऐसा करता हूँ तो तुम्हारी बॉडी पे बहुत ज्यादा गलत नुकसान पड़ेगा, अगर तुम चाहो तो हम ये बाद में कर सकते हैं, मतलब भाई को करना तो है, आज नहीं तो कल, मतलब लपेटे में तो भैया लेगा। के साथ लिटा के वहां पे उसको बेड पे लिटा के वो बाहर चला जाता है और बाहर निकलते ही वो कमरे का दरवाजा है वो बंद करता है और अपनी चैन की सांस है वो लेता है। वो अपने मन के अंदर है वो बोलने लगता है कि वैसे तो मुझे लगा था उसने जैसे मेरे चेस्ट पे ब्लैक मार्क की बात की ना, मैं समझ गया था कि शायद यहाँ पे कुछ ना गड़बड़ है वो होने वाला है। मैं तो यहाँ तक सोच लिया था कि उसे पता चल गया है कि मेरे पास है वो एक सिस्टम है जो कि बहुत ज्यादा ये वो शानदार है, बट यार लकीली उसे बिल्कुल भी पता नहीं चला कि मेरे अंदर सिस्टम है, बस उसे इतना पता चला है कि ब्लैक ड्रैगन के अंश है मेरे अंदर। अगर ये ब्लैक ड्रैगन का बेटा है तो माँ कौन है बे? नहीं, फ्यूचर में हम उनसे भी मिलेंगे, बट आगे बढ़ते हैं। मैं भाइयों को दिखाया जाता है जो अचानक से सरप्राइज देते हुए टियामिंग को पकड़ लेते और बोलते कि मास्टर। टियामिंग के आहट निकल जाती है, बोलते टुकड़े कर दिए यार मतलब दिल के। भाई होती है वो टियामिंग से वो बोलने लगते हैं कि मास्टर आप तो अपने साथ है वो बिल्कुल भी ऑनेस्ट है वो नहीं है, देखो यार आपके पास है वो मेरी बहुत ज्यादा बेहिसाब पावर है, बट आप है वो छोटी लड़कियों में इंटरेस्टेड कहाँ है कि आप हमारे साथ है। यार आपको है वो कहीं ना कहीं तो चेक करना ही पड़ेगा, तो इससे बढ़िया आज ही चेक है वो कर लीजिए कि हमारे अंदर है वो क्या क्या चीज है। वैसे भी हमसे सब्र नहीं हो रहा तो आपसे क्या हो जाएगा। भाई होती है वो बोलने लगते हैं कि देखो यार अगर तुम उसके साथ करने ही वाले थे तो यार हम में क्या कमी है, तुम यार हमारी फर्स्ट टाइम है वो ले सकते हो, मतलब फर्स्ट टाइम हमारी वर्जिनिटी ले सकते हो यार, आप, आप हमारे मास्टर हो तो कुछ अच्छा बच्चा लगेगा, मतलब तुम आप कर सकते हो, मतलब कोई भी मुझे हरामी नहीं बोलेगा। टाइमिंग होता है वो भाइयों को अपने ऊपर से वो हटाने लगता है। बाय the way यहाँ पे वो सब बातें नहीं चल रही होती, बस डबल मीनिंग वर्ड से वो चल रहे होते हैं। टाइमिंग होता है भाई से वो बोलता है कि तुम्हें ऐसी चीज़ें वो नहीं बोलनी चाहिए कि दूसरे उसे सुन के वो गलत समझे। तो जो हमारा मैंग शाह होता है, बोलने लगता है कि बड़े भाई यार सही खेल रहे हो, यहाँ पे लोग कुएँ खोदते हैं, तुम तो यार खदान खोद रहे हो। टाइमिंग होता है वो गुस्से में आ जाता है और वो बोलने लगता है कि तुम तो यार इन दोनों की साइड ले रहे हो, मैंने तुझे अपना चमचा समझा, तू तो चूतिया निकला यार, मैंने सोचा था तू मेरी मदद करेगा, बट तू तो यार यहाँ पे भी यार बकवास करना बंद तो नहीं कर सकता। और गुस्से के आते साथ ही वो अपने हाथों से कुछ स्पेल है वो पढ़ने लगता है और जैसे ही वो स्पेल है वो पढ़ता है तो मैंग शाओ के चारों तरफ होती है वो चैन है वो आ जाती है, जो कि काफी ज्यादा है वो ग्लो कर रही होती है और अच्छी भी लग रही होती है मुझे। टाइमिंग होता है उस चैन को एक रस्सी से वो बांध देता है, बहुत बाहर की तरफ उस रस्सी को है वो खींच देता है, जिससे वो चैन भी है वो खींचने लगती है और जिससे मैंग शाओ भी वो पीछे खींच के वो जाने लगता है। टाइमिंग होता है वो बोलता है कि बेटे बाप से तो पंगा मत लिया कर यार, वो अच्छा नहीं होता सेहत के लिए। अभी टाइमिंग होता है वो भाई उसे वो बोलने लगता है कि देखो अब आसपास है वो कोई नहीं है, तो जल्दी से यार मुझे वो दे दो जब मैंने तुमसे वो प्रॉमिस करके वो लिया है। फिर टाइमिंग होता है वो मैंग शाओ के जाने के बाद होता है वो भाई उसे वो बोलने लगता है कि अब यहाँ पे कोई नहीं है तो चलो हम अपनी बातचीत है वो आगे बढ़ाते हैं। तो हमने मुझसे एक प्रॉमिस किया था कि अगर मैं तुम्हें आज़ाद करवा देता हूँ उसके बदले में तुम मेरी जो शर्त है हमने प्रॉमिस की, मैं जो भी मुताबिक हमने जो रखा था वो मेरा है वो पूरा करोगी। बोलते यस सर। तो उसी के साथ वो बोलने लगती है कि मास्टर हमें सबसे पहले यहाँ से वो भागना पड़ेगा क्योंकि हमारे लिए मुश्किलें हैं वो बहुत ज़्यादा ये वो बढ़ने वाली हैं, इसलिए मैं चाहती हूँ कि हम यहाँ से भाग जाएं। फिर उसके बाद में हमें ब्लैक ड्रैगन कल्ट के अल्टर को है वो दिखाया जाता है, जहाँ पे एक बंदा है वो खड़ा होता है और उसी के सामने एक बहुत ज़्यादा बड़ी है वो लॉ है वो जल रही होती है फिलहाल तो। वैसे मुझे परफेक्टली तो नहीं पता है, बट यहाँ पे जो इमेज में दिखाया जा रहा है वो एकदम जी की है वो परफेक्ट एक बॉडी है जहाँ पे वो अपनी सोल की तरफ से आना चाहती थी। फिर हमें दिखाया जाता है कि उसके डिसाइपल होते हैं, मतलब वहाँ के सेक्ट के डिसाइपल होते हैं, वो से वो पावर है वो दे रहे होते हैं रिस्टोर करने के लिए। बाय the way फिर हमें एक पवेलियन मास्टर को है वो दिखाया जाता है जो कि है वो बोल रहा होता है। हाँ इसका नाम वाइस पेट्रियाज है वो रखते हैं फिलहाल के लिए, because हमें इसका नाम बताया ही नहीं गया है। वाइस पेट्रियाज है वो बोलने लगते हैं कि यार मैंने पहली बार जिंदगी में ऐसी कुछ है वो चीज़ देखी है, मैं एक गवाह है वो बन चुका हूँ कि मैंने तो डिवाइन कल्ट को है वो देख लिया है। क्योंकि आज से पहले सिर्फ वो अफवाहें उड़ती रहती थी किस प्रकार के कोई कल्ट है वो होते हैं, बट सरप्राइजिंगली मैंने ये देख लिया यार कितनी ज्यादा बड़ी अचीवमेंट है। क्योंकि यार कोई भी नहीं मान सकता कि आखिरकार इस दुनिया में कोई ब्लैक फ्लेम नाम की है वो चीज होगी, बट इस दुनिया में अभी भी वो चीज है वो एग्जिस्ट है वो करती है। फिर हमें पता चलता है कि जब उन लोगों को जो रिकॉर्ड ऑफ ड्रैगन है वो मिली थी फर्स्ट टाइम, तो उन्होंने वो बहुत ज्यादा मेहनत की थी और जैसे ही उन्हें एक नई चीज है वो मिली बहुत ज्यादा ये वो हैरान हुए थे। और ये सब हुआ था तो ब्लैक ड्रैगन की जो बुक थी उसी के सहारे, और वो सारे जो भी बुक है वो लेता था, मतलब जनरेशन टू जनरेशन बुक है वो पास होती थी। तो एक बंदे के पास है वो बुक आई तो उसने वो वॉल्केनो के हजारों नीचे मतलब हजारों मीटर नीचे वो देखा तो उसे वो बहुत ज्यादा अजीब चीज मिली। तो एक फायर थी जो कि काफी ज्यादा ये है वो अजीब थी, बट यार वो बहुत ज्यादा है वो पावरफुल चीज थी सभी के लिए। हमें बताया जाता है कि ये जो फायर है वो उन्हीं कल्ट के लोगों के पास है वो रहती है और बहुत ज्यादा सालों से ये आगे उन्हीं के पास है वो है। जो भी सारे मंत्री है वो या फिर होते हैं, जो भी बड़े लोग होते हैं, वो सभी इन चीज़ों का है वो इस्तेमाल है वो करते हैं। हर बार इन चीज़ों में से नई नई चीज़ें वो मिलती रहती हैं। ये फायर हमारे सेक्ट लिए ऐसी चीज़ है जो हमें कभी है वो नहीं मिल सकती। ये सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ है हमारे लिए फ़िलहाल। तो हमें पता चलता है जो जी होती है या फिर कहीं जी जैसी लड़की होती है या फिर जी होती है, पता नहीं, कंफर्म नहीं है। फ़िलहाल के लिए मैं तो जी रखता हूँ। तो वो बंदा होता है वो बोलने लगता है कि जी होती है वो मतलब जो सेंटेंस है यहाँ की, वो कुछ सौ दिनों से वो इस आग में वो बैठी है और अपनी कल्टीवेशन है वो कर रही हैं और अपना ही एक नया रिकॉर्ड है वो बनाना चाहती हैं और रिकॉर्ड बनाने से शायद यहाँ पे उन्हें एक नई है वो उपाधि मिल सकती है या फिर कहीं अवार्ड। फिर वो बताने लगता है कि बस है वो दो घंटे ही है वो बाकी हैं, जिससे वो सौ दिन है वो कंप्लीट है वो हो जाएँगे। फिर इनकी जो पावर होती है वो बहुत ज़्यादा ही है वो बढ़ जाएगी। ये the divine transformation के वो एकदम पीक पे वो पहुँच जाएगी। उसके बाद जो हमारे वाइस पेट्रियाज भी है वो चाहें तो भी ये वो उनके साथ है वो कुछ भी झगड़ा वगड़ा है वो नहीं कर सकते, क्योंकि इनकी जो पावर है वो बहुत ज़्यादा ही होती है। तभी जो वाइस पेट्रियाज की नज़र होती है वो कहीं पे है वो जाती है और गलत मत समझना वैसे। फिर वो देखते हैं कि जो मतलब जो सेंटेंस होती है उसके सामने जो गोला होता है या फिर क्या एनर्जी बॉल होती है वो अचानक से ये वो टूटने लगती है। जो सेंटेंस होती है वो नीचे आके वो कूद जाती है, जिसे देख के सारे बंदे होते हैं वो हैरान हो जाते हैं और जो कुछ लड़कियाँ होती हैं वो उसके पास है वो भागी चली जाती है और उससे वो बोलने लगती है कि सेंटेंस आपने ये सब बंद क्यों कर दिया, सिर्फ़ दो घंटे है वो भागे थे, उसके बाद एक आप नया रिकॉर्ड है वो बना लेते हैं और यहाँ की सबसे पावरफुल वुमेन है वो बन जाते हैं। फिर सब बॉयज़ कहते हैं वुमेन, और कुछ लोग तो है वो बोल भी रहे होते हैं कि आप पहली औरत है वो बनने वाली थी जिसने वो सौ मतलब सौ दिनों का ये सफ़र तय किया था इस आग के अंदर। दूसरी लड़की होती है वो सेंटेंस के पास है वो गई होती है, फिर उसे पता चलता है कि सेंटेंस के मुँह से वो बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस है वो हो रहा होता है और बहुत ज़्यादा कमज़ोर है वो पड़ गई होती है वो। दूसरी दूसरी लड़की होती है वो उसके ऊपर है वो डिवाइन हीलिंग आर्ट का है वो इस्तेमाल है वो करने लगती है जिससे उसे हील किया जा सके। तो व्हाइट पैट्रियाज का जो वाइस हैंड है वो बोल रहा होता है कि देखो यार यहाँ पे बहुत ज़्यादा कुछ है वो गलत है वो चल रहा है। वैसे भी मैंने थोड़ी देर पहले नोटिस किया था तो इनकी पावर है वो बहुत ज़्यादा थी और ये अपने पीक पे वो पहुँचने वाली थी, बट अचानक से इनका जो बॉल है वो ब्रेक हो गया और इनकी जो पावर है वो ऑलमोस्ट है वो खत्म हो चुकी है because ये काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है वो हो चुकी है, पता नहीं कैसे ये बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गई। जो वाइस पेट्रियाज होता है, जो वाइस पेट्रियाज का हाथ होता है लेफ़्ट वाला, वो बोलने लगता है कि अब मैं यहाँ पे आ रहा हूँ। उसी के साथ वो ऊपर चढ़ जाता है, जिसे देख के वो दोनों लड़कियाँ उसके ऊपर अटैक करने के लिए बढ़ने लगती हैं और वो बोलने लगती है कि आखिरकार तुम यहाँ एल्टर के अंदर है वो कर क्या रहे हो, तुम्हें पता होगा कि बिना बैटरी की मर्ज़ी के कोई भी यहाँ पे वो नहीं आ सकता है और क्या तुमने उनसे वो परमिशन है वो ली है। तो वो अपने हाथ जोड़ता बोलता है, वो बंदा होता है या वो बोलने लगता है कि मेरी कोई इच्छा नहीं थी इस जगह पे वो आने की, बट मुझे लगा कि इनकी तबीयत है वो कुछ ज़्यादा ही है वो खराब हो रही है, इसलिए मैंने सोचा कि मुझे भी अंदर है वो जाना चाहिए, मुझे सिर्फ़ इनकी परवाह हो रही थी। वो बोलने लगता है कि क्या सेंटेंस को किसी ने वो डिस्टर्ब किया उनकी कल्टीवेशन के वो दौरान या फिर कोई रुकावट आई हो। सेंटेंस होती है वो खुद ही है वो बोल देती है कि देखो यार अभी हमें कोई भी है वो प्रॉब्लम है वो नहीं हुई, हमारे बीच में वो कोई भी ऑब्स्टिकल है वो नहीं आया है। फिर हमें सेंटेंस के बारे में बताया जाता है कि वो ब्लैक ड्रैगन कल्ट की है वो तीसरी जनरेशन से वो होती हैं, इनका नाम होता है जी बिंग है। तो कंफर्म हो चुका है ये जी है। बोलने लगती है कि मैंने अचानक से वो नोटिस किया कि जो मेरी सोल की जो मेमोरी है वो अचानक से वो गायब हो गई और इसी के साथ मुझे लगा कि अब मुझे गिव अप है वो कर देना चाहिए और मैंने कर भी दिया। लड़की होती है वह बोलने लगती है कि आखिरकार कैसे हो सकता है, तो दूसरी लड़की भी है वो बोलने लगती है कि इस मास्टर सेंटेंस की जो सोल होती है वो हज़ारों साल पहले युआन सेक्ट के अंदर है वो कैद कर दी गई थी। बात को वो काफी ज्यादा लंबा समय भी हो चुका है। कोई अपने मन के अंदर है वो बोलने लगता है कि अब ये मत कहना कि जो हमारे कल्ट का एक प्लान था उसके अंदर ब्रोथल था, उसके अंदर कुछ है वो लफड़ा है वो हो चुका है। तो औरत होती है वो बोलने लगती है, ये होती है वो बोलती है उससे कि मैंने सुना है कि तुम्हारा एक डिसाइपल है जो भाई मतलब करके कोई वहाँ पे वो पहुंचा हुआ है, तो उससे कुछ बातचीत करो। तो बोलने लगता है कि हाँ आपने बिल्कुल भी ये वो सही कहा है, मुझे पता है कि वो तीन दिन के अंदर है वहाँ से वो निकलने वाला है और वो भी अपना फर्नेस ठीक करवाने के लिए वहाँ पे गया है। मैं कल वहाँ पे वो निकल लेता हूँ और उसे बता देता हूँ कि हमारे प्लान में वो काफ़ी ज़्यादा चेंजेस है वो आए हैं, तो आपको भी है वो थोड़ा संभल के रहना चाहिए क्योंकि आपके पता नहीं क्या क्या चल रहा है। फिर वो बोलने लगता है अपने मन के अंदर ये तो है वो अभी अभी है वो जागी है और बहुत ज़्यादा ये वो डरावनी है because ये कब से है वो सो रही है या फिर अपनी कल्टीवेशन है वो कर रही है, बट इसने जागते ही बोल दिया कि आखिरकार यहाँ पे चल क्या रहा है, क्या क्या हो रहा है। सेंटेस होती है वो बोलने लगती है कि बट फिलहाल के लिए तुम्हें वो मेरा वेट करना होगा। सेंटेस होती है उस बंदे से वो बोलने लगती है कि ऐसा करो हमें वो पहले हेयुआन सेक्ट है वो जाना पड़ेगा और तुम है वो मेरे साथ है वो चल रहे हो, फर्क नहीं पड़ता कि क्या क्या हो रहा है यहाँ पे, बट तुम्हें मेरे साथ है वो चलना पड़ेगा। अगर फर्नेस तबाह हो गया है तो हमें एडवांस में तैयारी है वो करनी पड़ेगी। तो वो बोलते हैं कि अच्छा आपकी इच्छा है वो तो। मन के अंदर होती है सेंटेस होती है वो बोलते हैं कि आखिरकार ये कैसे हो सकता है, क्या वायु है वो आज़ाद हो गई। मुझे लग रहा है कि जो आर्टिफैक्ट है वो हमसे आउट ऑफ कंट्रोल है वो हो रहे हैं। अब यहाँ पे आगे क्या क्या होगा वो तो यार पता नहीं, बट यार हाई रैंकिंग के कल्टीवेटर है वो यहाँ पे आ चुके हैं और आगे क्या होगा कह नहीं सकते। जी होती है वो अपने मन के अंदर है वो बोलने लगती है कि जिस बंदे ने हमारा प्लान है वो खराब किया है वो हमसे पावरफुल तो है वो नहीं है, बट उसने मेरे हजारों सालों की मेहनत को है वो बर्बाद कर दिया। आखिर हो सकता है कि शायद उस बंदे का है वो रिलम है वो ज्यादा हो, बट उसी के साथ उसका जो माइंड है वो भी बहुत ज्यादा ये वो फास्ट है। हमारे हर प्लान को है वो ऐसे चकमा दे रहा है कि लाइक वो कुछ हो ही नहीं रहा हो। इसकी वजह से वो काफी ज्यादा गुस्से में वो आ जाती है और जमीन के ऊपर है वो अपनी एनर्जी को है वो रिलीज करने लगती है जो कि काफी ज्यादा होती है। और वो गुस्से के साथ है वो बोलते हैं कि शायद आज या फिर कल या फिर परसों यार, बट जो भी हो मैं इच्छा करूंगी कि तुम्हें वो जिंदा रहने का मौका है वो दिया ही ना जाए। तो जितनी भी लड़कियां मौजूद होती हैं उनकी फट के चौसठ हो चुकी होती है। वो बोल रही होती हैं कि नहीं यार ऐसा नहीं हो सकता, ये मास्टर को हमने पहली बार है वो इतने ज्यादा गुस्से में है वो देखा है किसी के ऊपर, शायद उस बंदे की तो अब खैर नहीं जिसने हमारी सेंटेंस को है वो गुस्सा दिलाया है। तो इसी के साथ ये एपिसोड में यहीं पे खत्म करता हूँ दोस्त, सायोनारा।